हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम <clears throat> लेकर आए हैं एक्सरसाइज सिक्स की सिक्स सी अवकलज के अनुप्रयोग के अंतर्गत <clears throat> part थ्री का, ठीक है, जो स्पर्श रेखा एवं अभिलंब थी। ये क्या थी स्पर्श रेखाएं और अभिलंब क्या था, अगर डिटेल से पढ़ना है तो आपको पार्ट वन पार्ट टू देख ले जाके, तब आगे और भी समझ में आ जाएगा। आज हम क्वेश्चन नंबर पाँच से सॉल्व करेंगे, ठीक है, हमने चार तक सॉल्व करा दिया था। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है। पाँच दिया हुआ है कि वक्र y बराबर x square plus seven x plus thirteen के किस बिंदु पर स्पर्श रेखा की ढाल सात होगी। कहता है कि वो बिंदु ज्ञात कीजिए जब स्पर्श रेखा की ढाल प्रवणता सात हो, ठीक है, और वक्र y बराबर x square plus seven x plus thirteen हो तो, ठीक है, तो हमें बिंदु ज्ञात करना है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे ज्ञात होता है। और जो लोग अभी चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर दें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन उन्हें प्रतिदिन मिलती रहे। तो हम लिख लेते हैं कि माना बिंदु x कमा वाई होंगे, ठीक है। तो हम वक्र लिख लेते हैं पहले। वक्र वक्र क्या दिया हुआ है, y बराबर एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन एक्स प्लस का तेरह, ठीक है, ये तो इसको हम क्या करते हैं, अवकलन कर देते हैं x के सापेक्ष। तो y का हो जाएगा हमारा डी वाई बटे डी एक्स और एक्स स्क्वायर का हो जाएगा two x plus seven x का हो जाएगा सेवन, थर्टीन का हो जाएगा जीरो। तो डी वाई बटे डी एक्स जो हो जाएगा टू एक्स प्लस सेवन, ठीक है। अब इसकी देखिएगा, इसमें प्रवणता जो डी वाई बटे डी एक्स इसकी ढाल स्लोप दी हुई है कितनी है वो सात, ठीक है। तो ये सात को रख देंगे डी वाई बटे डी एक्स के स्थान पर, ठीक है, यहाँ पर रख देते हैं। तो सात बराबर टू एक्स प्लस सेवन, तो ये सात से सात कैंसिल हो जाएगा, टू एक्स बराबर जीरो, तो एक्स बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> जब एक्स बराबर जीरो तो हम वक्र में इसकी वैल्यू रख देते हैं तो हमें y के पता हो जाता है, ठीक है। एक्स बराबर जीरो वक्र में रखने पर, तो वक्र क्या था, y बराबर एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन एक्स प्लस का थर्टीन, ठीक है। तो y बराबर जीरो हो जाएगा, एक्स जीरो का स्क्वायर करेंगे तो प्लस का सात गुणे जीरो प्लस का तेरह, ठीक है, तो y बराबर हो जाएगा तेरह, ठीक है। ये अब देखिए ये।
तो हमारा जो हो जाएगा, इसके बिंदु हो जाएंगे, बिंदु क्या हो जाएंगे जीरो कामा तेरह, ठीक है। ये ये हमारा आंसर हुआ। इसमें सवाल में हमने <coughs> जो तेरह लिख दिया था, ठीक लिख दिया है, ठीक है, और बुक में इसमें तीन लिखा हुआ, कोई इसमें अंतर नहीं पड़ेगा, ठीक है। अगर वहाँ पर आप तीन करेंगे तो यहाँ पर जीरो कमा तीन आ जाएगा, कुछ भी दिया जा सकता है, ठीक है। तो सवाल ये हमारा कंप्लीट हुआ। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः। देखिए हमारा छः नंबर प्रश्न है कि प्रतिबंध ज्ञात कीजिए कि वक्र एक्स स्क्वायर बटे A square plus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक और एक्स स्क्वायर बटे ए डैश का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बटे बी डैश का स्क्वायर बराबर एक एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं, ठीक है, यानी प्रतिच्छेद करते हैं। कैसे? अगर दो वक्र एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं तो हम करने कंडीशन बताई थी कि उनकी प्रवणताओं का गुणनफल एम वन एम टू बराबर माइनस वन के होगा, ठीक है, ये है। तो देखिए पहले हम वक्र लिख लेते हैं, एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर बराबर एक, समीकरण एक, ठीक है। अब यहाँ पर लिख लेते हैं एक्स स्क्वायर बटे का ए डैश का स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर बटे बी डैश का स्क्वायर बराबर एक, समीकरण दो, ठीक है। समीकरण एक का अवकलन करके एम वन हम निकाल लेंगे और समीकरण दो का अवकलन करके हम एम टू निकाल लेंगे, ठीक है। फिर उनका हम <clears throat> गुणनफल माइनस एक के बराबर कर देंगे, फिर हमें जो शर्त होगी वो पता हो जाएगी, ठीक है, प्रतिबंध जो होगा। तो चलिए निकाल लेते हैं, लिखते हैं समीकरण एक का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, <clears throat> एक हमारा क्या था, एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर बटे का बी स्क्वायर बराबर एक, ठीक है। इसका अगर हम अवकलन करेंगे तो कांस्टेंट एक बटा ए स्क्वायर हम बाहर कर लेंगे, ए स्क्वायर, एक्स स्क्वायर को हो जाएगा टू एक्स प्लस का वाई स्क्वायर को हो जाएगा two y into D Y बटे D x, constant A B square बाहर हो जाएगा, ठीक है, और एक का हो जाएगा जीरो, ठीक है। तो अब यहाँ से हम डी वाई बटे डी एक्स निकालेंगे तो डी वाई बटे डी एक्स बराबर हो जाएगा, इसको पहले हम राइट हैंड साइड में भेजेंगे तो माइनस का टू एक्स बटे ए स्क्वायर, ठीक है, और इसको फिर जो मल्टीप्लाई में है इसको इस तरह भेजेंगे राइट हैंड साइड में तो डिवाइड में हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इसको टू वाई हो, हो गया ये बी स्क्वायर, ठीक है, ये दो से दो कैंसिल हो गया, तो हमारा जो हो गया डी वाई बटे डी एक्स बराबर हो जाएगा माइनस का एक्स बी स्क्वायर बटे का ए स्क्वायर वाई, ठीक है, ये हो गया।
ये क्या है हमारा डी वाई बटे डी एक्स, यानी कि एम वन बराबर माइनस का एक्स बी स्क्वायर बटे का ए स्क्वायर वाई है, ठीक है। ये एम वन पहली प्रवणता या समीकरण एक को का हम अवकलन करते हैं। अब लिखते हैं समीकरण दो का एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है। तो दो क्या था हमारा एक्स स्क्वायर बटे ए डैश का स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर बटे बी डैश का स्क्वायर बराबर एक, ठीक है। ये है, इसका अवकलन कर देंगे <clears throat> तो हमारा एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स और ए डैश का स्क्वायर, ये कांस्टेंट बाहर, ठीक है। और प्लस का वाई स्क्वायर करेंगे तो टू वाई और डी वाई बटे डी एक्स कांस्टेंट बटे में बी डैश का स्क्वायर, और एक एक का करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से अब हम निकालेगा डी वाई बटे डी एक्स, तो क्या हो जाएगा हमारा माइनस का टू एक्स बटे ए डैश का स्क्वायर, फिर बटे में हो जाएगा ये टू वाई बटे बी डैश का स्क्वायर। तो दो से दो कैंसिल हो गया, तो हमारा हो जाएगा डी वाई बटे डी एक्स बराबर हो जाएगा माइनस का एक्स बी डैश का स्क्वायर, ये तीसरा बटा ऊपर चला गया मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो बी डै ए डैश का स्क्वायर गुणे का वाई, ठीक है। तो हमारा जो एम वन आ जाएगा, एम टू आ जाएगा, एम वन तो निकाल चुके हैं, तो एम टू हो जाएगा माइनस का एक्स बी डैश का स्क्वायर बटे ए डैश का स्क्वायर वाई, ठीक है। ये हो गया एम टू। अब हम एम वन और एम टू का गुणनफल माइनस एक के बराबर कर देंगे, ठीक है। अब देखिए लिखते हैं यदि दो वक्र एम वन एम टू परस्पर समकोण पर समकोण पर काटते हैं तब उनकी प्रवणताओं का गुणनफल माइनस एक के बराबर होगा, ठीक है। एम वन एम टू बराबर माइनस वन, ठीक है। आप इसमें एम वन की वैल्यू और एम टू की वैल्यू माइनस एक के बराबर कर देंगे। देखिए एम वन की वैल्यू क्या थी है, <clears throat> वो है माइनस के एक्स बी का स्क्वायर बटे ए स्क्वायर वाई गुणे का माइनस का एक्स बी डैश का स्क्वायर बटे ए डैश का स्क्वायर और वाई बराबर माइनस एक, ठीक है। ये मल्टीप्लाई में होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये एक्स स्क्वायर बी डैश का स्क्वायर और बी स्क्वायर बटे का ये हो जाएगा ए स्क्वायर ए डैश का स्क्वायर और वाई स्क्वायर गुणे में, ठीक है। माइनस माइनस ये प्लस बराबर का माइनस एक, ठीक है, ये हो जाएगा। <coughs> अब देखिए अब हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटे वाई स्क्वायर बी डैश का स्क्वायर बी स्क्वायर बटे में ए डैश का स्क्वायर और ए स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया बराबर माइनस वन के। अब हमें एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसको अगर हम समीकरण तीन मान लें, ठीक है, अब यहाँ पर एक्स स्क्वायर बटे वाई स्क्वायर की अगर वैल्यू निकाल के रख दें तब तो हमें शर्त निकल आएगी, तो निकाल लेते हैं। लिखते हैं समीकरण एक दो को हल करने पर, ठीक है। तो एक क्या था, एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर बराबर का एक, और दूसरा क्या था, एक्स स्क्वायर बटे ए डैश का स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर बटे बी डैश का स्क्वायर बराबर एक, ठीक है। तो ये कैंसिल माइनस कर देते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, इससे कैंसिल हो जाएगा तो हमारा हो जाएगा इसमें से हम्म, हम्म, ये कैंसिल नहीं होगा चूँकि यहाँ पर ए डैश और ये स्क्वायर है, ठीक है, इससे ये कैंसिल नहीं होगा। क्या करते हैं, ऊपर हम एक्स स्क्वायर कॉमन कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारा हो जाएगा, इसमें कॉमन करें, इसमें दोनों से कॉमन कर लेंगे तो एक बटा ए स्क्वायर बचेगा इसमें, और इसमें बचेगा माइनस का एक बटा ए डैश का स्क्वायर, ठीक है। और प्लस का इसमें से हम वाई स्क्वायर कॉमन करते हैं तो हमारा एक बटा बी स्क्वायर और माइनस का एक बटा बी डैश का स्क्वायर, ठीक है। ये बराबर का एक माइनस एक बराबर ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम निकालें इसको, इसको राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो माइनस में हो जाएगा एक्स स्क्वायर एक बटा ए स्क्वायर माइनस का एक बटा ए डैश का स्क्वायर बराबर का माइनस का वाई स्क्वायर एक बटा बी स्क्वायर माइनस का बी एक बटा बी डैश का स्क्वायर, ठीक है। इसको अगर हम ये मल्टीप्लाई में जो वाई स्क्वायर है इसको अगर हम इस तरफ लाए लेफ्ट हैंड साइड में तो डिवाइड में हो जाएगा, और इसको जो है जो मल्टीप्लाई में इसको राइट हैंड साइड में भेजेंगे तो डिवाइड में हो जाएगा। तो एक्स स्क्वायर बटे वाई स्क्वायर बराबर हो जाएगा माइनस का एक बटा बी स्क्वायर माइनस एक बटा बी डैश का स्क्वायर बटे का एक बटा ए स्क्वायर माइनस एक बटा ए डैश का स्क्वायर, ठीक है। ये क्या है हमारा एक्स स्क्वायर बटे वाई स्क्वायर का मान, ठीक है। अब इसको हम समीकरण तीन में रख देंगे तो हो जाएगा हमारा समीकरण तीन से, ठीक है। तो समीकरण तीन में रख देते हैं तो माइनस का एक बटा B square minus B dash का स्क्वायर बटे का एक बटा A square minus A dash का स्क्वायर, ठीक है ये। और फिर हमारा <coughs> अंश में दिया हुआ था इंटू में बी डैश का स्क्वायर और बी स्क्वायर, ठीक है, बट्टे में ए डैश का स्क्वायर ए स्क्वायर बराबर माइनस एक, ठीक है, ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया, ठीक है। अब इसका हम तिर्यक गुणा कर देंगे, ठीक है, इसका तो चलिए कर देते हैं। देखिए दूसरे पेज पर आ गए हैं, इसको हम सॉल्व करते हैं, तिर्यक गुणा कर देते हैं। इसका हो जाएगा बी डैश का स्क्वायर, इससे इधर करेंगे तो माइनस का बी स्क्वायर बटेगा बी स्क्वायर बी डैश का स्क्वायर, ठीक है। <clears throat> इसका करेंगे, यहाँ पर बराबर लगा दें तो ए डैश का स्क्वायर <clears throat> minus का ए स्क्वायर बटे ए स्क्वायर ए डैश का स्क्वायर, ठीक है, ये हुआ। इसका ऊपर है बी डैश का स्क्वायर बी स्क्वायर और ए डैश का स्क्वायर ए स्क्वायर बराबर का एक, ठीक है। ये अब देखिए <clears throat> ये इससे कैंसिल हो जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, तो बी डैश का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बटे का ए डैश का स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर बराबर का एक, <clears throat> ठीक है। इसको इस, <clears throat> इस तरफ भेज देंगे तो जो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो बी डैश का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बराबर ए डैश का स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारा प्रतिबंध होगा, <clears throat> ठीक है, जब एक दूसरे को समकोण पर वक्र काटेंगे तो, ठीक है। अगर इसमें हम <clears throat> माइनस कॉमन कर ले दोनों तरफ तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर आगे हो जाएगा, ठीक है, धन में हो जाएगा। इसमें अगर कॉमन करेंगे तो B square minus A B dash का स्क्वायर, ठीक है, और ये ए स्क्वायर माइनस इसमें कॉमन करेंगे तो ए डैश का स्क्वायर, ठीक है। ये ये भी सही, ये भी सही है, ठीक है, बस आगे पीछे इसको लिख दिया माइनस कॉमन करके, तो ये हमारा आंसर हुआ। <clears throat> तो आशा करता हूँ ये सवाल आपको समझ में जरूर आया होगा। लंबा था लेकिन बहुत इजी था और इम्पॉर्टेंट भी है परीक्षा की दृष्टि से। चलिए इसका हम क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। देखिए प्रश्न संख्या सात दिया हुआ है कि वक्र y बराबर x square x sorry x cube minus x plus one की स्पर्श रेखा की प्रवणता उस बिंदु पर ज्ञात कीजिए जिसका x निर्देशांक दो है। यानी <clears throat> कह रहा है कि जब x निर्देशांक दो हो तो वक्र y बराबर x cube minus x plus one की स्पर्श रेखा की जो प्रवणता उस बिंदु पर ज्ञात कीजिए, ठीक है। स्पर्श रेखा की प्रवणता ज्ञात करनी है। तो क्या करेंगे, हम लिखते हैं वक्र लिख लेते हैं पहले y बराबर x cube minus x plus one, ठीक है, और यहाँ पर x बराबर दो दिया हुआ है, जब x निर्देशांक दो है यानी x बराबर दो, ठीक है। इसका अवकलन करेंगे x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है। तो y का हो जाएगा हमारा डी वाई बटे डी एक्स, ठीक है। एक्स क्यूब का हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर और x का हो जाएगा वन, ठीक है। अब यहाँ पर x बराबर दो रख देते हैं तो डी वाई बटे डी एक्स बराबर तीन गुणे दो का स्क्वायर माइनस वन, तो ये हो जाएगा दो दूना चार, चार तीन बारह माइनस वन, डी वाई बटे डी एक्स बराबर ग्यारह, ठीक है। ये हमारी प्रवणता हुई, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हुआ। तो आशा करता हूँ ये सवाल आपको समझ में जरूर आया होगा। चलो अब हम क्वेश्चन नंबर आठ की ओर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, दिया हुआ कि वक्र y बराबर x cube minus three x plus two की स्पर्श रेखा की प्रवणता उस बिंदु पर ज्ञात करो या कीजिए जिसका x निर्देशांक तीन है, ठीक है। जब x बराबर तीन हो और वक्र y बराबर x cube minus three x plus two हो तो स्पर्श रेखा की प्रवणता क्या होगी, ये बता रहा है। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए लिखते हैं वक्र, पहले वक्र क्या है, y बराबर x cube minus three x plus का टू, ठीक है ये, और इसमें x निर्देशांक कितना दिया हुआ है, x बराबर तीन, ठीक है ये। तो वक्र का हम पहले x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो y का हो जाएगा हमारा डी वाई बटे डी एक्स, ठीक है। एक्स क्यूब का हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर और थ्री एक्स का हो जाएगा तीन और प्लस दो का हो जाएगा जीरो, तो डी वाई बटे डी एक्स बराबर हो जाएगा हमारा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस तीन, ठीक है। अब x बराबर तीन पर देखते हैं तो डी वाई बटे डी एक्स जब x बराबर तीन हो, ठीक है, तो लिख लेते हैं तीन गुणे तीन का स्क्वायर माइनस तीन, तो तीन त्रिक का नौ और नौ त्रिक सत्ताईस माइनस तीन बराबर हो जाएगा चौबीस, ठीक। ये हो जाएगा डी वाई बटे डी एक्स जब x बराबर तीन है और इसकी प्रवणता ये हुई, तो ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। ग्रेडियंट, प्रवणता को इंग्लिश में ग्रेडियंट कहते हैं, ठीक है, और ढाल को स्लोप कहते हैं। तो चलिए इसका नंबर हम नौ देखते हैं, ये समझ में आ गया होगा। नौ देखते हैं। देखिए प्रश्न संख्या नौ दिया हुआ है कि वक्र y बराबर x cube minus three x square minus nine x plus seven पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखाएं x अक्ष के समानांतर हैं। X अक्ष के समानांतर का मतलब ये हुआ कि जो y अक्ष पर जो रेखाएं लंब है, ठीक है, जैसे ये ये जो हमारा चतुर ये अक्ष है, ठीक है। देखिए ये एक्स अक्ष है, ये ये वाई अक्ष है, ठीक है। कहता है एक्स अक्ष के समानांतर, समानांतर तो ऐसे ही होंगी ना, ये रेखाएं समानांतर हैं, तो जो समानांतर वे रेखाएं होंगी जो वाई अक्ष पर लंब होंगी, ठीक है। लेकिन हमें एक्स अक्ष से मतलब होता है, तो यानी कि जो <clears throat> अगर एक्स अक्ष के समानांतर तो इनके बीच में कोई कोण बन ही नहीं रहा, ठीक है। यानी कि जो हमें थीटा बराबर दिया हुआ है वो जीरो है, ठीक है। ये वक्र हमारा दिया हुआ है वाई बराबर एक्स क्यूब माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का नाइन एक्स प्लस का सेवन, ठीक ये है। अब हम इसका अवकलन कर देंगे एक्स के सापेक्ष, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है, पर तो y का हो जाएगा हमारा डी वाई बटे डी एक्स, एक्स क्यूब का थ्री एक्स स्क्वायर और थ्री एक्स स्क्वायर का हो जाएगा छः एक्स और नाइन एक्स का हो जाएगा नाइन और सेवन का हो जाएगा जीरो, ठीक है। अब यहाँ पर तो थीटा बराबर जीरो, यानी कि <clears throat> जो टेन थीटा बराबर थीटा की वैल्यू दी हुई जीरो अंश, तो यहाँ पर लिख देंगे हम, तो डी वाई बटे डी एक्स बराबर टेन थीटा होता है बराबर एम भी होता है, ठीक है। तो हम लिख देंगे टेन जीरो अंश बराबर three x square minus six x minus nine. अब यहाँ पर हम टेन जीरो अंश का मान जीरो होता है तो लिख देंगे थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का नाइन थ्री एक्स माइनस का नाइन। यहाँ से हम तीन कॉमन कर लें अगर, तो एक्स स्क्वायर माइनस तीन दो छः एक्स माइनस का तीन त्रिक का नौ, ठीक है। इस, इसको ये मल्टीप्लाई में इस तरफ हो जाएगा, डिवाइड में बराबर जीरो हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स, ये माइनस का लगा, ठीक है, ये ब्रैकेट नहीं है, माइनस का टू एक्स माइनस तीन, ठीक है। अब कह रहा है कि तीन का ऐसा गुणनखंड कीजिए कि घटाने पर दो आना चाहिए, तो तीन एक कम तीन, तीन में से एक गया दो, तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर थ्री एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते तीन माइनस वन, तीन माइनस वन, तीन में से एक जाएगा तो दो बच जाएगा, तीन गुणे एक बराबर तीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक्स माइनस तीन, तो ये एक्स स्क्वायर जीरो है, या माइनस का थ्री एक्स प्लस का एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो। तो यहाँ से अगर हम एक्स कॉमन करें तो एक्स माइनस थ्री हो जाएगा और प्लस का वन कॉमन करें तो एक्स माइनस थ्री हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पर हमें एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस वन प्राप्त हुए बराबर जीरो के, ठीक है। तो यहाँ से हमें एक्स बराबर तीन एक वैल्यू आ गई, इसको जीरो को बराबर करेंगे तो इसको करेंगे तो एक्स बराबर हमारा आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। तो हमें जो <clears throat> एक्स की वैल्यू आ रही है तीन आ रही है और माइनस वन आ रहा है, ठीक है। तो इसके जो <clears throat> निर्देशांक होंगे देखिएगा, यहाँ पे हम सॉल्व कर देते हैं।
इसको हम वक्र में रखेंगे, ठीक है। जब x बराबर तीन रखते हैं तो वक्र क्या होगा देखिएगा, हमारा y बराबर हमारा x cube minus three x square minus का नाइन एक्स प्लस का सेवन ये है, ठीक है। यहाँ पर रख देते हैं x बराबर तीन, तो तीन का रखेंगे, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, माइनस का यहाँ रखेंगे तो तीन त्रिका नौ, नौ त्रिक सत्ताईस ये हो गया, और माइनस का ये तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस और प्लस का सात, तो ये इसे कैंसिल हो जाएगा और माइनस का सत्ताईस प्लस का सात बराबर हो जाए माइनस का बीस, ठीक है। जब y बराबर बीस हो जाएगा माइनस का, तो हमारा निर्देशांक हो जाएंगे। <clears throat> जब x बराबर हम तीन रखते हैं तो y बराबर माइनस का बीस आ जाएगा। अगर हम x बराबर एक माइनस एक रखें, ठीक है, इसके लिए हम यहाँ पर देख लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं, तो y बराबर हो जाएगा x बराबर माइनस एक रखें तो माइनस एक का स्क्वायर, ठीक है, माइनस तीन गुणे माइनस एक का स्क्वायर माइनस नौ गुणे माइनस एक प्लस का सात, इसको सॉल्व कर लें तो इसका हो जाएगा माइनस वन, ये हो जाएगा माइनस तीन, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस नौ प्लस का सात, ये हो गए, ठीक है। <clears throat> इसको और हम ये माइनस चार प्लस का नौ प्लस का सात, इसमें से अगर घटा दें तो ये प्लस का पाँच बचेगा प्लस का सात, तो ये हो जाएगा सात पाँच बारह, ठीक है। जब x बराबर माइनस एक लेते हैं तो y बराबर बारह आ जाएंगे, तो ये हमारे बिंदु होंगे। तो फाइनली जो हमारा बिंदु होगा यहाँ पर देख लीजिएगा आप, ठीक है, तो हो जाएगा तीन कामा माइनस बीस और माइनस एक कामा बारह, ये हमारे आंसर होंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये सवाल आपको समझ में ज़रूर आया होगा, ठीक है। आपको लिखना कैसे है, पहले आप ये लिखिएगा नंबर एक ये, ठीक है, उसके बाद फिर आप नंबर दो यहाँ से लिखिएगा और फिर नंबर तीन यहाँ से लिखिएगा और फिर नंबर चार यहाँ से, आपका सॉल्व सॉल्व हो गया, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये सवाल आपको समझ में ज़रूर आया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका हम क्वेश्चन नंबर दस। देखिए क्वेश्चन नंबर दस दिया हुआ कि वक्र y बराबर x माइनस टू का होल स्क्वायर पर एक बिंदु ज्ञात कीजिए जिस पर स्पर्श रेखा बिंदुओं दो कामा जीरो और चार कामा चार को मिलाने वाली रेखा के समानांतर है। देखिए प्रश्न ये कह रहा है कि कोई एक वक्र है, ठीक है, y बराबर वक्र का ये समीकरण है, ठीक है, कि कहता है वक्र है और वक्र के एक बिंदु से स्पर्श रेखा जाती है, ठीक है, उस स्पर्श रेखा के निर्देशांक ज्ञात कीजिए, बिंदु ज्ञात कीजिए जब वह स्पर्श स्पर्श रेखा जो है दो कामा जीरो और चार कामा चार के समानांतर हो। जैसे कहता है कि मान लीजिए कि ये वक्र है और इस पर से ये वक्र है, ठीक है, ये इसकी इस बिंदु से स्पर्श रेखा जाती है, ठीक है, यहाँ से इसके हमें निर्देशांक ज्ञात करने हैं और कह रहा है कि जब यह स्पर्श रेखा दुई कामा जीरो, ठीक है, और चार कामा चार के मिलाने वाली रेखा के समानांतर हो, मतलब कि इस दुई कामा जीरो और चार कामा चार से जाने वाली रेखा के समानांतर हुए जब ये रेखा स्पर्श रेखा, तब इसके बिंदु ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो जब समानांतर होते हैं, दो वक्र एक दूसरे के समानांतर होते तो हम जानते हैं कि एम वन बराबर एम टू होता है, ठीक है। तो हम दोनों की पहले प्रवणताएं निकालेंगे, ठीक है। तो देखिए लिख लेते हैं वक्र y बराबर x माइनस टू का स्क्वायर, इसका अवकलन करेंगे तो x के सापेक्ष तो y का हो जाएगा हमारा डी वाई बटे डी एक्स, ठीक है। इसका करेंगे तो दो आगे आ जाएगा, x माइनस टू की घात इसमें एक बचेगी, ऐसे लिख दिया। और फिर x माइनस टू का करेंगे अवकलन तो इसका हो जाएगा एक और टू का हो जाएगा जीरो, तो इसमें से एक से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये हमारा <coughs> हो गया एम वन, एम वन चाहे लिख दें इसको या फिर डी वाई बटे डी एक्स ही रहने दें, ठीक है, ये हो गया। अब देखते हैं दो कामा जीरो चार कामा चार से जाने वाली रेखा की प्रवणता, प्रवणता, ठीक है। तो एम टू इसकी प्रवणता मान लेते हैं, इसकी एम वन हम लिख लेते हैं। तो अगर क्या होता है जब दो दो बिंदु से होकर जाते हैं तो हम जानते हैं कि y two minus y one बटे x two minus x one, ये फार्मूला होता था, ठीक है। कक्षा दस में हमने पढ़ा, नौ में भी पढ़ा, ग्यारह में भी पढ़ा, ठीक है। तो लिख लेते हैं हम वाई टू की वैल्यू दी हुई है चार, ठीक है, चार, और वाई वन की वैल्यू दी हुई है जीरो, माइनस का जीरो, <coughs> और एक्स टू की वैल्यू दी हुई है चार, एवं एक्स वन की वैल्यू दो दी हुई है, तो ये दो रख दी हमने। तो इसको निकालते हैं, चार बटे चार में से दो जाएगा दो, तो ये हो जाएगा दो, ठीक है। तो ये एम टू बराबर हो जाएगा हमारा दो। तो अब देखिए <coughs> तो एम टू के मान तो दो आ गया है, ठीक है। इसको डी वाई बटे डी एक्स भी लिख सकते हैं, ठीक है, इसको। तो अब ये दो जो है इसको हम इसके जो ये है यहाँ इसके स्थान पर लिख देंगे, ठीक है, तभी तो इसके बिंदु निकल आएंगे। तो यहाँ इसको समीकरण एक लिख लेते हैं, ठीक है। तो एक्स बराबर सॉरी डी वाई बटे डी एक्स बराबर दो समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, तो रख देते हैं। तो <clears throat> तो ये दो रख दिया हमने और ये टू एक्स माइनस टू, ठीक है, ये दो से दो कैंसिल हो गया, तो हमारा हो जाएगा एक्स, यहाँ पर एक हो जाएगा, ठीक है, और एक्स माइनस टू, तो एक्स बराबर हो जाएगा तीन, ठीक है। जब एक्स बराबर तीन होगा तो हम वक्र पर इसको रख दे तो हमारा y का मान निकाला है। तो समी इसका वक्र x बराबर तीन वक्र में रखने पर, ठीक है। तो वक्र क्या था, y बराबर x minus two का स्क्वायर, ठीक है। तो यहीं पे हम रख देते हैं y बराबर तीन माइनस दो का स्क्वायर, तो y बराबर हो जाएगा तीन माइनस तीन माइनस दो जाएगा तो एक का स्क्वायर, तो y बराबर हो जाएगा एक, ठीक है। तो इसके बिंदु हो जाएंगे जो वो तीन कामा एक होंगे, ठीक है। तो ये हमारा आंसर होगा बिंदु। तो आशा करता हूँ ये सवाल आपको समझ में जरूर आया होगा। तो चलिए मिलते हैं एक क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। देखिए प्रश्न संख्या ग्यारह है, <clears throat> निम्न वक्रों में प्रत्येक पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर खींची गई स्पर्श रेखाएं एक्स अक्ष पर लंब हो, ठीक है। कहती कि जिन पर स्पर्श, जिन पर <clears throat> खींची गई स्पर्श रेखाएं एक्स अक्ष पर लंब हो तो उन वक्रों में प्रत्येक पर <clears throat> बिंदुओं बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो देखिए <clears throat> देखिए जो स्पर्श रेखाएं एक्स अक्ष पर लंब होती हैं उसमें टेन थीटा का मान नब्बे अंश होता है, ठीक है। तो देखिए पहला हम ले लेते हैं एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर बटे बी स्क्वायर बराबर एक, ठीक है। इसका इसके सापेक्ष अवकलन कर देते हैं, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर तो एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स और बट्टे में ए स्क्वायर कांस्टेंट है, एक बटा ए स्क्वायर हमने कॉमन कर लिया था पहले ही, ठीक है। प्लस का एक बटा बी स्क्वायर और वाई स्क्वायर का हो जाएगा two y into d y बटे डी एक्स, एक का हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से अगर हम डी वाई बटे डी एक्स निकालें, डी वाई बटे डी एक्स बराबर निकालें तो हो जाएगा माइनस, इसको जो है लेफ्ट राइट हैंड साइड में लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा टू एक्स बटे ए स्क्वायर और ये हो जाएगा टू वाई बटे बी स्क्वायर, ठीक है। दो से दो कैंसिल, तो हमारा डी वाई बटे डी एक्स बराबर हो जाएगा, ये इस ऊपर चला जाएगा माइनस का एक्स बी स्क्वायर बटे ए स्क्वायर वाई, ठीक है। अब हमारा दिया हुआ था कि जब एक्स, यदि लिख लेते हैं यहीं पे, यदि स्पर्श रेखा क्या दिया हुआ था, स्पर्श रेखा एक्स अक्ष पर लंब है, ठीक है, तब थीटा बराबर नब्बे अंश। तो यहाँ डी वाई बटे डी एक्स के स्थान पर लिखते हैं टेन नाइन्टी अंश, ठीक है। तो ये हो जाएगा x minus b square into x minus का x into b square a square y, ठीक है। और टेन नब्बे अंश का मान होता है इन्फिनिटी, इनफाइनाइट, ठीक है, माइनस एक्स बटे <coughs> एक्स बी स्क्वायर और ए स्क्वायर वाई, ठीक है, ये हो गया। और इनफाइनाइट का मतलब होता है एक बटा जीरो बराबर का माइनस का एक्स बी स्क्वायर बटे का ए स्क्वायर वाई, ठीक है। इसका हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ए स्क्वायर वाई और ये जो हो जाएगा जीरो, तो ये वाई यहाँ से वाई बराबर हो जाएगा जीरो, ठीक है। अगर वाई बराबर जीरो तो लिख देते हैं हम समीकरण एक से, एक से, ठीक है। जब y बराबर जीरो है तो एक्स स्क्वायर बटे a square plus y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक, तो x बराबर जब हम जी y बराबर जीरो रख देते यहाँ पर तो पूरा फंक्शन जीरो हो जाएगा। तो एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर बराबर एक, तो एक्स स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर, तो यहाँ पर x बराबर हो जाएगा प्लस माइनस ए, ठीक, ये हो जाएगा। तो ये हो जाएगा तो हम लिख सकते हैं इसके जो बिंदु आ जाएंगे, क्या हो जाएंगे, बिंदु हो जाएंगे प्लस माइनस एक कामा जीरो, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एक कामा जीरो, ए कामा जीरो और माइनस का ए कामा जीरो, ठीक है। ये, ये आंसर हुआ। तो आशा करता हूँ ये सवाल आपको समझ में जरूर आया होगा। चलिए इसका हम बी पार्ट देख लेते हैं। ये हमारा इसका बी पार्ट है, ठीक है। तो लिख लेते हैं, इसका अवकलन कर देते हैं। सबसे पहले इस समीकरण एक मानते हैं इसको, यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है। तो वाई स्क्वायर का हो जाएगा <coughs> टू वाई डी वाई बटे डी एक्स, एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स वन माइनस, एक मिनट इसको देखिएगा, इसको फर्स्ट एंड सेकंड से कर दें, ठीक है। इसको प्रथम फलन मान ले, या इसको द्वितीय फलन, या फिर इसको हम कर सकते हैं, इसको पहले मल्टीप्लाई कर ले, ठीक है। अगर मल्टीप्लाई इसमें करते हैं तो एक्स, एक्स स्क्वायर आ जाएगा ये इसमें, और ये माइनस के एक्स क्यूब, ठीक है। तो अब इसका हम अवकलन कर दिया तो फिर ठीक है, यही कर देते हैं। तो देखिएगा एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा, ठीक है, और थ्री एक्स क्यूब का हो जाएगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर <clears throat> देखिएगा तो हमारा हो जाएगा ये टू, इसको ये जो मल्टीप्लाई में इसको इधर भेजेंगे डिवाइड में हो जाएगा, तो डी वाई बटे डी एक्स बराबर two x minus three x square बटे टू वाई, ठीक है। ये लिखते हैं यदि स्पर्श रेखा एक्स अक्ष पर लंब है तब थीटा बराबर नब्बे अंश, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं टेन नाइन्टी अंश बराबर two minus two x minus three x square बटे का टू वाई, ठीक है। <coughs> इनफा इन नब्बे अंश का मान होता है टेन नब्बे अंश का मान इनफाइनाइट यानी कि एक बटा zero, two x minus three x square बटे का टू वाई, तो ये हो जाएगा टू वाई बराबर जीरो, तो वाई बराबर हो जाएगा जीरो, ठीक है। तो y बराबर जब जीरो हो जाएगा तो इसको हम लिख देते हैं समीकरण एक से, ठीक है, एक से वक्र में रख देते हैं। तो वाई स्क्वायर बराबर क्या था, x square one minus x, ठीक। तो y का मान जीरो हमने कर दिया तो x square one minus x ये हो गया, ठीक है। तो अब देखिए ये हमारा हो जाएगा जीरो बराबर x square minus x cube, ठीक है। यहाँ से अगर एक्स स्क्वायर हम कॉमन कर लें तो वन माइनस एक्स हो जाएगा, तो यहाँ पर जीरो के एक्स बराबर जीरो और एक्स बराबर एक, ठीक है। तो हमारे बिंदु हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, जीरो कामा जीरो और एक कामा जीरो, ठीक है। ये हमारे बिंदु हो जाएंगे। तो ये हमारा आंसर हुआ, ठीक है। तो आशा करता हूँ यह सवाल आपको समझ में ज़रूर आया होगा, ठीक है। और कैसा लगा कमेंट करके भी बताएं, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं पे हम समाप्त करते हैं, फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।